जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, एक ऐसी खेती जिसमें आप जितनी मेहनत करेंगे उतना ही प्रॉफिट कमाएंगे। ये खेती कोई और नहीं, केले की खेती है। कई किसान अच्छा प्रॉफिट कमा रहे हैं। अगर आप भी चाहते हैं अच्छा प्रॉफिट कमाना तो उससे पहले आपको केले की पूरी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। और ये खेती काफ़ी मेहनत की खेती है, लेकिन प्रॉफिट इससे काफ़ी अच्छा मिल जाता है किसान भाइयों को। तो दोस्तों, आज हम देखेंगे केले में खाद व ऊर्वरक की कुछ खास बातें। अगर किसान उस पर ध्यान रखेंगे तो काफ़ी अच्छा उत्पादन ले सकेंगे। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ आप बेल आइकन की घंटी को ज़रूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों, आज हम केले की खेती में खाद व ऊर्वरक के बारे में जानेंगे और साथ ही साथ उसकी सिंचाई के बारे में भी जानकारी लेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, जब आप खेत की तैयारी करते हैं उसमें भी खाद या ऊर्वरक की ज़रूरत होती है। उस समय आपको क्या करना है कि जो आपकी खाली खेत हैं, यानी कि गेहूं के बाद अगर आप केला लगाते हैं तो उसमें आप हरी खाद का प्रयोग करें, यानी कि खेत में ढैंचा या सनई का प्रयोग करें। और फिर उसके बाद जुताई के समय आप उसमें कंपोस्ट का प्रयोग करें। अगर आप दो सौ से ढाई सौ कुंतल तक कंपोस्ट का प्रयोग कर देते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा उत्पादन हो सकता है। साथ ही उसके बाद जब दोस्तों उसमें पानी लगाएं तो आप वेस्ट डिकम्पोजर का घोल का प्रयोग करें, क्योंकि वेस्ट डिकम्पोजर से आपका ज़मीन काफ़ी उपजाऊ हो जाती है और केले के लिए काफ़ी बेहतर होता है। और इसके बाद दोस्तों, जब गड्ढों के समय आपको कौन कौन सी खाद की ज़रूरत होती है, जब आप एक बाई एक के गड्ढे खोदते हैं पौधे लगाने के लिए तो आप उसमें वर्मी कंपोस्ट का प्रयोग करें और उसके साथ ही आप ट्राइकोडर्मा का प्रयोग करें, क्योंकि ट्राइकोडर्मा एक फंगिसाइड है और ज़मीन में अगर कोई फंगस है जो नुकसानदायक है वो ट्राइकोडर्मा उसे समाप्त कर देता है। इसके बाद दोस्तों, जब आपके पौध की रोपाई हो जाती है, एक सप्ताह बाद जब पौध का जड़ पकड़ जाए तब उसके बाद उसमें आपको यूरिया दस से बीस ग्राम पर पौधा डालना चाहिए। और यूरिया जो है पौधे के जड़ में बिल्कुल ना डालें, जड़ के आसपास आप थोड़ा थोड़ा डालें, जो कम से कम पाँच छः इंच दूर हो तो इसका अच्छा रहता है, क्योंकि जड़ में डालने से पौधा जल सकता है और ख़राब हो सकता है। इसके बाद दोस्तों, हर बीस दिन के बाद आप एन पी के अगर दस छब्बीस छब्बीस है तो बेहतर है, आप उसका प्रयोग करें और साथ ही साथ आप यूरिया भी डालें। और धीरे धीरे दोस्तों जब पौधा बढ़ने लगे तो आप अपनी खाद को भी धीरे धीरे बढ़ाते रहें। दोस्तों, ठंडक में पौधा जो है सुसुप्ता अवस्था में होता है तो उस समय खाद की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि खाद जो आप डालेंगे वो पौधों को नहीं लगती है, वो ज़मीन में पड़ी रहती है, या तो उड़ जाती है या ज़मीन के अंदर चली जाती है, लेकिन पौधों को इससे कोई खास फ़ायदा नहीं होता है। तो जब आपका ठंडक समाप्त हो जाए, यानी कि पंद्रह फरवरी के बाद आप हर बीस दिन पर एन पी के, यूरिया और इसमें आपको पोटास मिला देना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों एक बार आपको जिंक का भी प्रयोग करना चाहिए और पौधों पे जो खाद का है वो आप पौधे की ग्रोथ के अनुसार धीरे धीरे बढ़ाते रहें और ये प्रक्रिया लगभग आपको फल आने तक डालनी चाहिए। दोस्तों जहाँ तक सिंचाई की बात रही तो इस फसल में लगभग हर पंद्रह दिन के बाद सिंचाई करनी चाहिए, क्योंकि खेत में नमी रहना बहुत ज़रूरी है और नमी रहेगी तभी पौधे का ग्रोथ अच्छा होगा और उत्पादन अच्छा होगा। इसके साथ ही दोस्तों मैं खास बात और बता दूं, आप वेस्ट डिकम्पोजर का घोल इस पानी के साथ अवश्य प्रयोग करें। इससे क्या होगा, आपकी ज़मीन उपजाऊ होगी और जो आपने कंपोस्ट या हरी खाद का डाला है उसमें काफ़ी अच्छा पौधों पर रिजल्ट आएगा। पौधों का फल जो है वो काफ़ी वजन हो जाएगा। आप एक एकड़ में लगभग पाँच सौ से लीटर दो हज़ार तक, यानी कि जो भी आपके पास उपलब्ध हो, जितना आप तैयार कर सकते हैं, खेतों में डालें, क्योंकि ज़्यादा डालने पर इसमें नुकसान नहीं होता है और खेत ही सही होता है। साथ ही साथ आप वेस्ट डिकम्पोजर को पचास प्रतिशत पानी में मिलाकर और फिर आप इसे पौधों पर भी स्प्रे करें। इसे आप हर दस दिन पर या पंद्रह दिन पर इसका स्प्रे करते रहेंगे तो आपका पौधों का ग्रोथ बहुत ही अच्छा होगा। इससे एक फ़ायदा और होगा, आपकी रासायनिक खादें आप कम भी डालेंगे तब भी हमारे पौधे काफ़ी अच्छे होंगे और उत्पादन भी काफ़ी अच्छा होगा। तो दोस्तों ये तो बात रही खाद, उर्वरक और पानी की। इसके पहले के वीडियो में आपने देखा पौधों का चयन, खेत का चयन एवं खेत की तैयारी, पौध की रोपाई, और आज आपने देखा खाद, उर्वरक और पानी के बारे में। अगले वीडियो में देखेंगे आप निराई गुड़ाई के बारे में। लेकिन दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें, साथ ही साथ लाइक व शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।